दिल्ली से गुर्गाओं जाने की इस सड़क पर बजबजाती कारों को आप देखिए आस्मान में जो इमारते खड़ी दूर नजर आ रही हैं उन्हें देखकर ये भरम होता है कि हम किसी विक्सित से शहर में जा रहे हैं जो हमारी तरक्की का कोई मॉडल है लेकिन जब आप सड़क की तरफ देख रहे हैं तो आप ही खुद अपनी नजरों से देखिए आँखों से देखिए कि क्या आलम है चलने की जगा नहीं है हर चलने फिरने की जगा को हमने कारों से भर दिया है कहीं भी जाएए आपने शहर के किसी भी हिस्से को जरा सा निकल कर देखिए तो टेड़ी मेड़ी आड़ी तिर्शी करके कारे खड़ी कर दी गई है हर वो खाली जगा जहां हमारे बच्चे चल सकते थे जहां हम खुद चल सकते थे हमने वहाँ पर कारे खरीद के लगा दी है एक और बदलाओ हमारे शहर में ये आया है कि इस शहर ने कार के खिलाब मतलब तमाम शहर ने दिली गुरगाओं हो या फरीदाबाद हो या पटना हो या फिर मुंबई हो या बैंगलूरू हो कार पार्किंग के खिलाब अपने सर पर तरह तरह के नियम बनाए हैं कहीं लिखा होता है कि अगर आप यहां पर कार पार्क करेंगे तो आपकी टायर पंचर कर दी जाएगी कहीं यह लिखा होता है कि DCP का आदेश है कार पार्क करना गहर कानूनी है यह मेरी पार्किंग है आप यहां पर पार्क नहीं कर सकते हैं आप आपके साथ ये किया जाएगा वो किया जाएगा तो एक तरह से इस कार को जिसे हम हैसियत तरक्की का प्रमान समझ कर खरीते हैं लेकिन जब अपने महले में लेकर जाते हैं तो हमारा स्वागत अपराधी की तरह होने लगता है कि आप ये मेरी जगह है आप यहाँ पर कार पार्क नहीं कर सकते मैं मुंबई गया था तो प्रित्वी थियेटर के बाहर एक साइन बोड है no parking not 5 minutes not 30 seconds not at all कितने गुसे में लिखा हुआ है कि 5 minutes भी नहीं 30 seconds भी नहीं और सोचना भी नहीं है इसमें लिखा हुआ कि सोचो भी मत नहीं सोचो भी नहीं कि यहां पर आप पार्क कर सकते हैं तो इस तरह से हम लोग आतंकित होने लगे हैं parking को लेकर जाहिर है हमने कार को लेकर आप तुलसी उस तरफ देखिए कि किस तरह से लोग पैदर लोग चले यह वो लोग हैं जो अपनी आर्थिक किस्ति के कायरण कारों से तो नहीं जा रहे हैं मगर आपकेinator का धला कर रहे हैं इनहें यह आपकेशली नागरिक हैं जो आपके शहर को प्रदुषित नहीं कर रहे हैं तो हम गुरगाओं सुधार आ जाएगा लेकिन कुछ ना कुछ तो सुधार आया ही होगा कोई ना कोई तो ऐसा होगा जो आज के दिन अपनी कार को छोड़ा होगा हम इतनी जल्दी सुधारने वाले लोग नहीं हैं हम चाहते हैं कि भगत सिंग दूसरे के घर में पैदा हो जाए हम उनी गाड़ियों को लेकर जाएंगे गलत तरीके से पार्किंग करेंगे और चाहेंगे कोई आकर इस देश को सुधार भी दे तो हम वो लोग हैं तो एक तरह से हम गुडगाओं जा रहे हैं इनकी इस जगह की इमारतों को देखिए तो आपको लगेगा कि हम कहां आ गए हैं ये कोई उपर से तो सिंगापूर दिखता है नीचे अगर जमीन पर देखिए तो कारों का जंगल दिखता है तो ये वो शहर है जिसे हमने वो जो फेफड़े में पहुंच रहे हैं तो हमारे फेफड़े को ध्वस कर दे रहे हैं कैंसर पैदा कर दे रहे हैं तरह तरह की बीमारियां और हम शौक से मर रहे हैं लेकिन क्या ऐसा है कि हम इसके बदलाओ के लिए कुछ कर नहीं पा रहे हैं ऐसा अक्चियों हैं कि इस ट्रैफिक जाम को लेकर सबने स्विकार कर लिया है और सम 2-2 घंटा 3-3 घंटा तक वही FM चैनलों पर बखवास सुन रहे हैं कान फट जा रहे हैं अब तो नेताओं के बखवास विग्वापन आने लगे हैं लेकिन फिर भी लोग इस जाम से मुक्त कि इस्तेमाल की संस्कृति को अपनाना शुरू कर दे हैं तो प्राइम टाइम में अपनी कार से कार फ्री ड्रे के इस असर का आगाज करता हूं प्रश्ट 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 प्रश् बास लेयां हम Dentने सार्म गराँ में नहीं को तोक देंगे कि यह याँ इतनी तंखा हूए तूम कार से क्यों नहीं смwatch करता हूं Kemal कार म हीं हैं लेकिन फिर भी लोग अभी किसी लड़के ने शिकायत की कि बड़ी हरान हूं कि उनके पास इस मॉडल की कार है तो मुझे लगता है कि मुझे ही कितना दबाव है कि कोई बढ़ी सी बहेंकर सी गाड़ियां तीन पांच करके खरी लूँ तनखास है तो नहीं खरी सकता लेकिन सरा हम अपनी गाड़ी चोड़ चोड़ के मतलब हम अपनी कैबित यह लेते हैं गाड़ी हम चाल लोग इसमें एक साद आ रहे हैं तो यह देखे तो से यह फुट पाथ है यह किनारे जो बना हुआ है जेबरा क्रोसिंग का और इस पे एक आदमी चल रहा है चीक है और अब बाहनी तरफ कैमरा कीजेगा तो देखे कितनी गाड़े गाड़ियां आरहे हैं इस साइबर सेटी बे अभी सजन ने का आज एक स्टेटस का भी मामला है तो मेट्रो स्टेशन जबकि नजदीक है यहां से बहुत दूर भी नहीं है तो कहां पर हैं आप बाहर निकलोगे आप भी मेट्रो से आते हैं आपको पता है कार फील्डे मनाते हैं नहीं पता है नहीं पता है किसी ने पताया भी नहीं कार फील्डे के नहीं पता है और मेट्रो जो है वो इतनी भी बीड़ वाली है कुछ कहने की बात नहीं पता है और मेट्रो जो है वो इतनी भीड वाली ह तरह किसी करहा से बोरे में जैसा अलुट फूस धियाए जैं ठूसा हमार यह देखिये हमारी भी तरास्ती आप इतना सुखा दिया कि उसमें नाओं के चलने की अब स्थिती नहीं है लेकिन नाओं तो हम भूले नहीं है तो देखिए नाओं के शकल में बिल्डिंग बना रहे जिसे लग रहा है कि वह आसमान में चबदा है तो कभी किसी ने इस बिल्डिंग को इस नजर से नहीं देखा कि यही हम कर रहे हैं कि दरसल हम प्रकृती के सारी चीज़ों को बरबाद कर रहे हैं और उसके मॉडल के कोई इमारत बना दे रहे हैं तो पहाड नदियां कोई बिल्डिंग इसी तरह की बन जाएंगी जैसे नदियां हो और लोग चट के ऊपर स्विमिंग पूल बना देते हैं और शिशे वाले स्विमिंग पूल मैंने किसी अखबार में देखा था और बड़ी वाहवाई हो रही थी तो नीचे जहां जमीन पर पानी है उससे सुखा दीजे खराब कर दीजे तो ये भी है तरह तरह की बिल्डिंग है नमस्कार नमस्कार कहां है देखे कार तो लोग छोड़ी नहीं रहा है चलान किजिएगा तब भी नहीं छोड़ेगा कितना चलान करेंगा पार्किन में तेखते थे आज संदक देख लिए आपको आप लोग काम जादा मुश्किल है पिना चुट्टी के और धूप में बारिश में आप लोग काम करते हैं कम हो रहा है कार फीडे का कुछ फ़सर हो रहा है हुन अच्छी साइकल लेली है यहां पर अच्छा मुश्की के लिए ठीक है उस होडिंग को देखकर लगेगा कि आपका शहर कितना चमकदार है कितना डेवलेप्मेंट हुआ है लेकिन जैसे ही तुलसी जी अपना कैमरा नीचे सड़क की तरफ उतारें गे तो यह देखिए विकास के नाम पर हमने अपने शहर का यह हालत कर रखा है शोर है यहाँ पर प्रदूशन तो खैर आप पूछिये मत और किस तरह से हमने इस पूरी जगा को बेतरतीब बना दिया है जो देखने में भद्दा भद्दा तो लगी रहा है बतार इतना इतना भद्दा है यह कि आप यह हम सब बना रहे हैं इतनी जो गाड़ियां है सुन्दर सुन्दर मॉडल की जिनको हम विग्यापनों में देखते हैं सुन्दर लगती हैं यह सब आकर क्या बना रही है एक ऐसी तस्वीर बना रही है जो देखने लायक नहीं है इन खुफिरत गाडियों से बनी हुई यह जो तस्वीर है वो देखने लायक नहीं है तो हमको आज ना कल तो एक बार समझना पड़ेगा कि हम क्या कर रहे हैं इन कारों के साथ अपने शहर के साथ और अपने साथ क्या कर रहे हैं हमारे साथ अमिद जी हैं इमके साथ हमने रागेरी का एक कारिकरम भी किया था कनौट प्लेस से यहाँ जो मैं आपसे पहले पहले एक को चीज में दिखाना चाहता हूँ बात करने से पहले, यह वोट फॉर अपकी बार no car, तो यह Car Free Day का यह जो नारा है, यह अपकी बार चल गया है, क्योंकि अब जिसे भी देगे वही अब की बार मेरी सरकार अब की बार तेरी सरकार मना रहा है लेकिन इस नारे का अच्छा इस्तमाल हुआ है कि अब की बार नो कार एक और होडिंग में आपको दिखाना चाहता हूँ यह आटो रिक्षा स्टैंड है मतलब यह संकेत है कि हम प्राइवे पब्लिक जो ट्रांसपोर्ट के जितने भी मोड्स हैं जितने भी तौर तरीके हैं आटो बस मेट्रो इन सब का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तमाल करें और इनकी भी बेवस्था जो खराब है उसे ठीक करें